नमस्कार दोस्तों डीफाव चैनल हिंदी देख रहे हैं सभी दर्शकों का मैं धर्मेंदर संदुष स्वाक्त करता हूँ चैतर नवरात्री में धर्म को समाप्त कर धर्म की स्थापना करने वाली मादुर्गा के तीसरे रूप माचंदर घंटा की स्तुती पूजा अर्चना करने से सभी मनों कामनाई पूरी होती है दिव्य शक्ति की स्वामनी माचंदर घंटा भक्तों के पापों वा बाधाओं का नाश करती है आज हम आपको बताएंगे कि माचंदर घंटा का पूजन कर उनका आशिरवाद कैसे पाया जा सकता है माचंदर घंटा का सवरूप शक्ति की स्वामनी दुस्टों का नाश करने वाली मादोगा की तीसरी शक्ति का रूप मा चंदर घंटा का यह सवरूप परम कल्यानकारी है माता के क्रेपा से आलोकिक चीजों के दर्शन होते हैं माता के पूजन से देवे सुगंधियां, देवे ध्वनियां भक्तों के मन को आनंदित करती हैं मस्तक पर घंटे के आकार का आर्थ चंदर धार्न करने की वज़ा से उन्हें माता चंदर घंटा देवी कहा जाता है स्वर्नरंग समान चमकीले शरीर वाली माता के दस हाथ हैं माता अपने दसों हाथों में खडग, शस्त्र तथा बान धार्न के रहती हैं सिह पर स्वार माता की मुद्रा हमेशा युद्ध करने की दिखाई देती है कैसे पाएं माता का आशिरवाद सच्चे मन से पुजा करने पर माच चंदर घंटा के आशिरवाद से भक्त सभी पापों और बाधाओं से मुक्ती पाता है भक्तवी सिहंपर सवार्ग माता की तरह ही निर्भीक हो जाता है माता के घंटे की ध्वनी अपने भक्तों को अंजाने भैसे रक्षा दिलाती है सोमे और शांती के सवरूक वाली माता की आराधना से भक्त में विनमर्ता का विकास मुखवा आंखों में तेजगी व्रिधी होती है नवरातरी के तीसरे दिन माता की स्तुती के लिए इस मंतर का जाप जरूर करना चाहिए इसका अर्थ है हे माता सरवत्र विराज मान और चंदर घंटा के रूप में परसिद अंबे आपको मेरा बार बार पर नाम है मैं आपको बारम बार पर नाम करता हूँ हे माता मुझे सब पापों से मुक्ती परदान करें नवरातरी के तीसरे दिन मात चंदर घंटा समान सामली रंग की विवाहित महिला का पूजन करना चाहिए भोजन में दहीं और हलवा खिलाएं भेंट में कलश और मंदिर की घंटी जरूर भेंट करें तो दोस्तो यह थी माद दुर्गा के तीसरे रूप चंदर घंटा के पूजन की विधी से जुड़ी जानकारी ऐसी ही जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़ी रही है डी फाल चैनल हिंदी के साथ